हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। मैं आप सबके अपने दोस्त पायुषा। आज हम फिर बात करेंगे, आपके साथ चर्चा करेंगे दिल से मन की बात, मन से दिल की बात। माना कि नए ज़माने की पुराने ज़माने पर जीत हो गई, माना कि पुराने ज़माने पर नए ज़माने की जीत हो गई। मुझे प्यार पसंद है, मुझे प्यार पसंद है, मुझे लड़ना नहीं, मुझे प्रेम पसंद है, मुझे लड़ना नहीं, मुझे मुस्कान पसंद है, नम आंखें नहीं। हम प्यार और ममता की मधुर अभिव्यक्ति को हम अतीत नहीं बनने देंगे। हमारे जीवन में आज है, हमारे जीवन में आज है, फिर कल की वो याद, वो गमगीन, वो कश्मकश क्यों? प्रेम, सच, करुणा, पारदर्शिता, यही तो वो सम्मिश्रण है जो हमारे जीवन को आनंदित और सुख सुकून के साथ जीवन को मधुरमय संगीत युक्त बनाता है। मानवता भावों के साथ जीवन के हम सब मुसाफिर आइए साथ साथ जीवन पथ पर चलते हैं। हम आप जैसे ही तो हैं, हम आप जैसे ही तो हैं। देखिए दोस्तों, बातों की मिलावट, झूठ छुपाना, बातें बनाना, झूठ बोलना, बहाने बनाना, ये सब जीवन की वो सब चीज़ों को खो देता है जिस जीवन की हमारी आवश्यकता है। ये झूठ, छल, धोखा, छुपाना, बहाने बनाना वो सम्मिश्रण है जिससे हमारे अपने दूर हो जाते हैं और हम अपनों से बहुत दूर रह जाते हैं, अकेले, तन्हा, और साथ में रह जाता है प्रायश्चित। यादों की वो आंधियाँ, यादों की वो आंधियों को सब कुछ बहा कर ले जाता है जब हम पश्चाताप में रह जाते हैं अकेले और तन्हा।
बीते हुए कल के स्वर्णिम पलों को हम खो देते हैं। लेकिन एक बात बहुत ही ज़्यादा आवश्यक है जिसे हम जनरेशन गैप कहते हैं, यानी कि अंतराल। जब हम इस अंतराल को भरने में समक्ष हैं, आधुनिकता की बदलती हुई पद्धति, ये जीवन परिवर्तनशील है और आज का ये जो समय है, युग है, परिवर्तित युग है। हम जब इसे स्वीकार कर लेंगे तो हमारे जीवन में एज का गैप, जनरेशन गैप कभी नहीं रहेगा। हम नहीं कह सकते, हम नहीं सोच सकते, कोई हमसे नहीं कह सकता कि ये जनरेशन गैप है। जनरेशन गैप नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं है। बस आज को स्वीकार करो और हमें सबके साथ वैसे ही बन जाना है जो सपने हमारे अपनों के हैं, उन्हें हम अपना सपना क्यों ना बना लें। हम अपनों की अच्छाइयों को अपना लें, अपनी अच्छाइयों के प्लस पॉइंट को अपने लोगों का हम देखेंगे तो हमारा रिश्ता मजबूत बनेगा। जब हम इस एज जनरेशन गैप की बात करते हैं तो उसका कारण क्या है? हमारी विचारधारा, हमारी सोच, परिवर्तित युग, परिवर्तनशील समय है और परिवर्तन का जो ये दौर है हम उसे क्यों नहीं अपनाते? कभी पिछली सदी मनमोहिनी कस्तूरी सी सुगंधित बन जाती है तो कभी बीता हुआ पिछला यानी बीता हुआ कल कभी कभी जख्म सा, जहर से गहरे जख्म सा। चलिए दोस्तों, हम आप आज के इस दौर के जैसे बन जाते हैं। आप और हम आज के इस दौर के जैसे बन जाते हैं। इस आज की नई सदी को हम मुस्कुराकर अपनाते हैं, एक आलीशान सुंदर तालमेल बैठाते हैं और इस जनरेशन गैप को हम हटाते हैं, हम मिटाते हैं, हम उनके मित्र बनके, हम उनका जैसा बनकर एक नई सदी की रचना, एक नई सदी का स्वरूप बनाते हैं।
फ्रेंड्स, सबके साथ, सबके साथ, सबके साथ हम ये तालमेल बैठाते हैं। हम आप जैसे ही तो हैं, हम आप जैसे ही तो हैं। बीता वक्त हाथ की फिसलती रेत की तरह, आइए हम सब जनरेशन गैप को खुद मिटाते हैं। हम उनके साथ उनके जैसे बन जाते हैं, उनको समझते हैं, उनको समझते हैं और उनकी उम्र, उनके ख्वाब, उनके काम, उनके जीवन में हम उनको अपना दोस्त बनाते हैं। हम खुद उनके जैसे बन जाते हैं। जनरेशन गैप नहीं, हम आप जैसे ही तो हैं, हम आप जैसे ही तो हैं। वक्त को ऐसे क्यों गुजारना, वक्त को ऐसे क्यों गुजारना जैसे एहसान हो ज़िंदगी का। जिस घर में बुज़ुर्ग बड़े सुखी होते हैं, खुश रहते हैं, मुस्कुराते हैं जीवन में, वही सफलता है। ऊंचे मकान, आलीशान घर, बड़ी बड़ी इमारतें, गाड़ियाँ, व्यापार, यह जीवन की सिर्फ सफलता तो नहीं। सबके साथ हम सबके जैसे बन जाते हैं। आइए दोस्तों, हम एज का जो ये अंतराल है, जनरेशन गैप जिसे कहते हैं, इसे मिटाते हैं। हम आप जैसे ही तो हैं। एक वक्त ऐसा आता है जब अकेले में, तन्हाई में छुप छुप कर रुमाल गीले होते हैं, तकिया गीला होता है, मन ही मन घुल घुल कर जीते हैं। बस इतना सा जनरेशन गैप मिटाते हैं। हम आपके जैसे ही तो हैं। पलकें भरकर आंखों में आंसू, व्याकुल सांसें, बेचैन तड़पती घुटती, ये कायनात क्यों, ये कायनात क्यों। बस हम अपने हाथों से इस जनरेशन गैप को हटाते हैं, ये दूरियां मिटाते हैं। हम सब साथ साथ मिलकर बातें करते हैं, हंसते हैं। आपके ख्वाबों में, आपके काम में हम आप जैसे बन जाते हैं। दूरी बिल्कुल ना बढ़ाइए। जनरेशन गैप कहकर अपनों को अकेला बिल्कुल ना छोड़िए। हम आप जैसे ही तो हैं।
क्यों दबी दबी सी कसक यादों के झमेले, क्यों दबी दबी सी कसक यादों के झमेले। माना कि समय बदल जाता है, समय बीत जाता है, बीता हुआ समय, बीता हुआ कल, बीता हुआ जीवन वापस नहीं आता, लेकिन फिर भी सोचिए, समझिए, जब नदी बहती है तो उसका पानी नया होता है, जब नदी बहती जाती है तो उसका पानी नया नया होता है, जब सूरज निकलता है तो हर दिन नया ही तो होता है। तो इस एज जनरेशन के गैप को हम खुद भरते हैं, हम उन्हें उनकी ही तरह अपनाते हैं, हम आप जैसे ही तो हैं। नए युग में हमें समरस होना होगा। परिवर्तित होता ये युग, इसे हमें अपनाना होगा। जैसे mobile, internet, gadgets, online shopping, हमने बदलते हुए समय में इन सब चीज़ों को अपनाया। उसी तरह हमें बदलते हुए आधुनिक युग को भी ये अति आवश्यक है, अपनाना होगा। आने वाला समय, आने वाला वक्त और भी ज़्यादा परिवर्तित हो चुका होगा, जिसकी हमें और आपको आज की डेट में कल्पना भी नहीं है। और अगर हम आने वाले समय के परिवर्तन के बारे में यदि आज हम बात भी करें तो वो एक कहानी सी लगेगी, लेकिन सच यही है कि जैसे जैसे समय परिवर्तित हो, जैसे समय का बदलाव आता है, हमें अपने जीवन को वैसे ही परिवर्तित करना होगा, जीवन में सामंजस्य बैठाना होगा। जीवन के इस उम्र के अंतराल को, जिसके वजह से हम अकेले रह जाते हैं। जनरेशन गैप, जी हाँ, इसे हमें खुद भरना होगा। जनरेशन गैप, जी हाँ, इसे हमें खुद मिटाना होगा। जनरेशन गैप के साथ हमें खुद दोस्ती का हाथ बढ़ाना होगा। दोस्तों, सच भी तो यही है, मिलजुल कर हम सब साथ साथ जिएं, क्योंकि हम आप जैसे ही तो हैं, हम आप जैसे ही तो हैं। जैसे मैं आप लोगों को अपने बारे में कुछ बातें बताती हूँ। छोटे बच्चे होते हैं जो 10-12 वर्ष की उम्र से छोटे हैं। जब भी मैं उनसे मिलती हूँ और उनके साथ एक बार ऐसा नहीं, हर बार हमारा इतना प्यारा रिश्ता होता है कि वो अपने खिलौने, अपने गेम्स, अपनी छोटी छोटी जो उनकी बातें होती है जिनसे जीवन शुरू होता है, वो हमारे साथ शेयर करते हैं और मैं उन सब की बातें बहुत ध्यान से सुनती हूँ, इंटरेस्ट लेकर, और उनमें घुल मिल जाती हूँ, उनकी जैसी बन जाती हूँ और उन्हें उन्हीं की तरह रिप्लाई देती हूँ और वो मेरे साथ एक बहुत ही अच्छा दोस्ती की तरह रिश्ता बन जाता है। जब मैं वहाँ से चलती हूँ तो वो अक्सर कहते हैं, आंटी रुक जाइए, रात में रुक जाइए, हमारे घर पे रुक जाइए, हम ये गेम खेलेंगे, हम वो गेम खेलेंगे। इसी तरह जब थोड़ी और बड़ी उम्र के बच्चे होते हैं तो वो भी मुझसे फ़ोन पे बातें करते हैं। जब भी मैं मिलती हूँ अपनी बड़ी बड़ी चीज़ों का, प्लानिंग का, पिकनिक का और जो जो नई चीज़ें उन्होंने सीखी हैं जिक्र करते हैं, बताते हैं, मुझे समझाते हैं, क्योंकि मैं उनके साथ उनकी जैसी बन जाती हूँ, मैं उनकी दोस्त बन जाती हूँ। और वो कहते भी हैं, आंटी जब हम बड़े हो जाएंगे तो हम खुद आपसे मिलने आया करेंगे, अभी तो स्टडी की वजह से थोड़ा बिजी रहते हैं तो कम आते हैं। तो देखिए ये दोस्ती है, मैं उनकी जैसी बन जाती हूँ। हमारी उम्र की सखी सहेलियाँ हों, हमसे छोटी बच्चियाँ हों या वृद्ध हों, किसी भी वर्ग के व्यक्ति हों, कोई भी धर्म हो, कोई भी भाषा हो, मेरी जितनी भी पहचान है, मैं हर बार हर समय उनकी जैसी बिल्कुल बन जाती हूँ, डूब जाती हूँ पूरी तरह से उनके व्यवहार की तरह, उनकी बातों की तरह, उनकी पसंद की तरह। इसीलिए हर उम्र से, हर वर्ग से मेरी दोस्ती बहुत पुरानी है, कभी टूटती नहीं, बल्कि जैसे जैसे समय व्यतीत हो रहा है हमारा रिश्ता, हमारा पहचान बहुत मजबूत होता जा रहा है। क्योंकि हमें किसी को ये नहीं समझाना कि तुम ऐसा कर रहे हो, तुम आधुनिक बन गए हो, तुम्हारे अंदर ये परिवर्तन लाना है। बात ये नहीं है, बात सिर्फ इतनी है, हमें उनको समझना है, उनके जैसा बन जाना है और उनके दोस्त बनकर हमें उनके साथ अपना रिश्ता जोड़ लेना है, चाहे वो किसी भी वर्ग के हों। यहाँ तक कि मेरे अपने पहचान में, मेरी फ्रेंड्स में, मेरे कुछ लोग हैं, उनके वृद्ध माता पिता, जब मैं वहाँ से चलती हूँ तो मेरा हाथ पकड़कर कहते हैं, रुक जाओ, जल्दी जल्दी आया करो। क्यों?
क्योंकि मैं उनके जैसी बन जाती हूँ। अपनी पुरानी बातें बताती हूँ, हमारे नाना जी ने ऐसा बताया था, हमने ऐसा पढ़ा था, हमने ऐसा सुना था। मैं उनसे तालमेल पूरा बैठाती हूँ और वो भी अपनी पुरानी बातें, आज की बातें दिल खोल कर शेयर करते हैं मेरे साथ। और जब मैं कहती हूँ मेरे काम है, आज तो मुझे जाना है, तो वो कहते हैं अगली बार आओगी तो कपड़े लेकर आना, कुछ दिन यहीं ठहरना। देखिए साथियों, दोस्ती के लिए कभी भी हमें तालमेल बिठाना होता है। हम भिन्न भिन्न विचारधाराओं के लोग होते हैं। बस ये जो नया जनरेशन है, जनरेशन गैप, उसके वजह से हमें खुद अकेले नहीं पड़ना है, हमें खुद तालमेल बैठानी है, उनका दोस्त बन जाना है। फिर देखिए वो हमें कैसे अपने साथ अपना लेते हैं, हमें कभी अकेला नहीं छोड़ेंगे जब उन्हें लगेगा कि हम बिल्कुल उनके जैसे हैं। दोस्तों, सच भी तो है, हम आपके जैसे हैं, है ना? हम अलग नहीं हैं, आपके जैसे हैं। आज का जो ये परिवर्तित जीवन समय है, हम जीवन रूपी इस श्रृंगार से खुद को सुसज्जित करेंगे। हम अपने इस आज को अतीत में नहीं जिएंगे। हम आज को आज के ढंग से, प्रेम से, दिल से खुश होके जिएंगे। हम आपके जैसे ही तो हैं। फ्रेंड्स, इस बदलते हुए समय के साथ हम खुद को बदलते हैं। इस परिवर्तित होते हुए समय के साथ हम अपने व्यवहार, अपनी सोच को हम खुद परिवर्तित करते हैं। इस आधुनिक युग को हम खुद अपनाते हैं। अपने परिवार, अपने रिश्ते, अपने पहचान में जो दूरियां जनरेशन गैप की वजह से हम समझ लेते हैं या लोग कहते हैं, उन्हें हम खुद भरेंगे। उस एज के जो अंतराल है, गैप है, जनरेशन गैप, उसे हम खुद मिटा देंगे। हम इस बदलते समय में, इस बदलते समय के साथ दोस्ती का हाथ बढ़ाते हैं। हम कोई भी एज हो, किसी भी एज के लोग हों, हमारे अपने, हम अब उनके साथ उनके जैसे बन जाएंगे। उनकी अच्छाइयों को हम समझेंगे, उन्हें हम अपनाएंगे, हम खुद को परिवर्तित करेंगे। हम अब अलग अलग रहकर नहीं जिएंगे। और फिर इस अलग रहने की बात को हम जनरेशन गैप कहकर बात नहीं करेंगे। हम खुद उनके जैसे बन जाएंगे, क्योंकि हम आपके जैसे ही हैं, क्योंकि हम आपके जैसे ही तो हैं। तो दोस्तों, हम खुद जनरेशन गैप को जनरेशन गैप कहकर उनसे दूरी नहीं होने देंगे। हम सबके साथ, उनके साथ, उनकी उम्र के, उनकी सोच के, उनके ख्वाबों की साकार करने की शक्ति बनकर उनके साथ जिएंगे। Cheers, cheers, cheers. Generation gap अब नहीं, हम उनके दोस्त। ठीक है दोस्तों, मैं चाहती हूँ हम सब मिलजुल कर साथ साथ जिएं। हमारे बीच कोई भाषा, कोई जाति, कोई धर्म, किसी भी तरह का अंतराल नहीं आए और एज, जनरेशन गैप, इसको हम भर दें प्यार से, अपनी सोच से, अपनी दोस्ती भरे भावों से। उनको लगना चाहिए कि ये बिल्कुल हमारे जैसे, और हाँ, ये है भी सच, हम आपके जैसे ही तो हैं। तो दोस्तों, आज मैं आपके दोस्त पायुषा, जय हिंद, जय माँ भारती, भारत माता की जय हो। Bye bye. तो फिर कभी भी अकेले ना रहें। उम्र के अंतराल की जो ये बात है उसे ख़त्म कर दें। सबके साथ मिलके, सबके साथ हर पल, हर काम, हर जीवन के पहलुओं को मिलकर जिएं। तब तक के लिए फिर से मैं कहूँगी बाय बाय। हम फिर चर्चा करेंगे एक नए विषय में। आपकी अपनी दोस्त Payusha. Take care yourself.